नमस्कार, मैं रितेश कुमार, आप सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में फिर से स्वागत है। तो आज हम आपको फिर से पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में जानकारी लेकर आ चुके हैं और आपको इस पोषण ट्रैकर ऐप की जो नई अपडेट है उसके बारे में जानकारी देने वाले हैं। जैसे कि हमने आपको पिछले वीडियो में बताया था, जो कि 3 नवंबर को एक अपडेट आई थी, वो अपडेट थी 9.0 की और 9.0 की अपडेट के बारे में हमने पिछले वीडियो में आप सभी को जानकारी दे दिया है कि किस प्रकार से पोषण ट्रैकर ऐप में अपडेट किया गया है। तो आपने हमारे उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाकर आप हमारे पिछले वाले वीडियो को देख सकते हैं कि पोषण ट्रैकर ऐप में 9.0 की अपडेट क्या आई हुई थी। और आज हम बात करेंगे पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट के बारे में, जो यहाँ पे अपडेट मांग रहा है। हम सीधे प्ले स्टोर पे आ चुके हैं। प्ले स्टोर पे आने के बाद यहाँ पे आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करेंगे। मैं भी यहाँ पे अपडेट करूँगा और आपको आगे इसकी जानकारी दूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी anganbadi बहनों को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ताकि हमें मोटिवेट मिलती रहे और इस प्रकार से हम आपको नई नई जानकारी देते रहें। और आप सभी anganbadi भाई बहनों को, जो लोग भी हमारा ये वीडियो देख रहे हैं, उन सभी को छठ महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए यहाँ पे जो पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट का ऑप्शन मांग रहा है, तो सिंपली हम इसको अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और हमारा ये अपडेट स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे हमने इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लिया है। अपडेट करने के बाद सिंपली इस ओपन वाले पे हम लोग क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप ओपन करते हैं तो कुछ इस प्रकार से आप लोगों को इंटरफेस देखने को मिल रहा है, यानी पोषण ट्रैकर ऐप आपका ओपन नहीं हो रहा है। और आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप है और हम इसको ओपन करेंगे तो भी ये ओपन नहीं होगा। यानी कहने का मतलब है इसमें कुछ टेक्निकल इशूज़ हैं, इसलिए आपका ये पोषण ट्रैकर ऐप ओपन नहीं हो पा रहा है। तो आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है, मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा कि इसको ओपन कैसे करना है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे जो पोषण ट्रैकर ऐप देख रहे हैं, आप अपने मोबाइल में इसको दो सेकंड के लिए दबाए रखिएगा। दबाए रखने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक अनइंस्टॉल का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, इस अनइंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपसे यहाँ पे पूछेगा कि do you want to uninstall this app, तो आपको क्या करना है, सीधे ओके वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है आपके फ़ोन से हट जाएगा। हटने के बाद देख सकते हैं यहाँ से पोषण ट्रैकर ऐप गायब हो चुका है। अब आपको क्या करना है, फिर से प्ले स्टोर में चले जाना है।
तो देखिए, हम यहाँ प्ले स्टोर में आ चुके हैं। प्ले स्टोर में आने के बाद यहाँ से आपको इंस्टॉल करने का ऑप्शन मांगेगा, तो आप लोग यहाँ पे सिंपली इंस्टॉल वाले पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही इंस्टॉल करेंगे ये आपका पोषण ट्रैकर ऐप इंस्टॉल होने लगेगा। थोड़ा देर वेट करते हैं, तब तक आप लोग हमारे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि इस प्रकार की जो डिटेल्स है हम आपको प्रोवाइड कराते हैं ताकि आपको आगे चल के कोई भी परेशानी न हो। तो इंस्टॉल हो जाने के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ओपन का ऑप्शन, तो आपको यहाँ पे ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही अब आपका पोषण ट्रैकर ऐप दोबारा जैसे ओपन हो रहा था वैसे ओपन होने लगेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल देना है। डालने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं नीचे में, नीचे में आने के बाद यहाँ पे पोषण ट्रैकर का जो 9.1 का वर्जन है वो अपडेट हो चुका है। और यहाँ पे हम सिंपली अपना मोबाइल नंबर और एम पिन डाल के लॉगिन हो चुके हैं। देखिए, ऐसा सभी anganbadi बहनों के साथ होगा कि जैसे ही आप लोग अपडेट कीजिएगा वो आपका पोषण ट्रैकर ऐप ओपन नहीं होगा। तो जैसे मैंने आपको तरीका बताया उस तरीके को फॉलो करना है, उसके बाद आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो ओपन हो जाएगा। और उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे कि ये जो थ्री डॉट का ऑप्शन है, इस थ्री डॉट वाले पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको एक बार अपना लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप लोग जिस भाषा में पोषण ट्रैकर ऐप यूज़ करते हैं उस भाषा को आप लोग को एक बार सिलेक्ट कर लेना है। जैसे ही एक बार आप लोग सिलेक्ट करेंगे उसके बाद आपको बार-बार अपना लैंग्वेज सिलेक्ट करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। आपका जो भी पोषण ट्रैकर ऐप है आपके ही लैंग्वेज में ओपन होता रहेगा। और जैसे कि अब हम लोग बेनिफिशरी रजिस्ट्रेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देखेंगे कि जो बच्चों वाले कैटेगरी में इशूज चल रहे थे, जैसे कि मेल फीमेल को लेकर, उस अपडेट को यहाँ पे ठीक किया गया है या नहीं। जैसे कि यहाँ पे किसी भी बच्चे का जो कैटेगरी है उसको ओपन करेंगे। जैसे कि हमने आपको 9.0 की अपडेट में बताया था कि जो मेल फीमेल वाला जो ऑप्शन है अभी भी ये इशूज हैं, यहाँ पे इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया गया है, जो पहले था वो अभी भी दिखा रहा है। तो और भी कोई नया अपडेट नहीं है इस पोषण ट्रैकर ऐप में। और एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि ये जानना भी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे कि हमने स्तनपान कराने वाली माताओं में एक ऑप्शन छोड़ दिया था जो आपको नहीं बताया था। जैसे कि स्तनपान कराने वाली महिलाओं में आप लोग देखेंगे कि इसमें जो अपडेट आया हुआ है 9.0 का ही ये अपडेट है। जैसे कि थ्री डॉट पे जाएंगे और थ्री डॉट पे जाने के बाद यहाँ पे add growth and nutritional details पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि हेल्थ ट्रैकिंग का जो ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, इसमें आप लोग थोड़ा सा नया चेंजिंग देखेंगे, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि सेंटीमीटर और वज़न, ये जो ऑप्शन मांग रहा है ये स्तनपान कराने वाली महिलाओं का मांग रहा है कि उसका हाइट कितना है और उसका वज़न कितना है। तो यहाँ पे एक नया चीज़ आपको देखने को मिलेगा कि जो स्तनपान कराने वाली माताएं हैं उसमें भी थोड़े से अपडेट किए गए हैं कि अब उनका भी हाइट और वेट डालना है जो स्तनपान कराने वाली महिलाएं हैं, ताकि उनका भी स्वास्थ्य का ख्याल रखा जा सके। तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमने पोषण ट्रैकर ऐप की जो 9.1 की अपडेट है उसके बारे में आपको जानकारी दे दिया है। अगर इसके बाद भी आपको पोषण ट्रैकर ऐप में कुछ भी परेशानी आ रही है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट ज़रूर करें ताकि हम आपके परेशानियों का समाधान निकाल पाएँ। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।